जिवन गतिसिल यात्रा हो यो यात्रा को दोरानमा दुख्ख, सुख्ख, घाम, पानी, आधि बेरी संग पोठे जोरी खेल दे अगी बढ़नुने जिवनको संगर्सा हो अरेक दिन खुशी रा उमंगले बांचने रहर रा चाहना हर कोही को हुँँचा तर मानिस परिस्थितिको दासु, संगर्सा गर्दा गर्दै पनी, सोचे जस्ते, खोजे जस्ते, सफल्ता भनेके समयमा नपाईन सक्किन्चा नेपालको परिवेश्मा अज्जा महिला भयेके कारण गर्णुपर्ने संगर्सा अल्ली बढ़ी ने छन आमरो भुगल समाजिक परिवेश्म रहामरो धरातल संगई, भिर्दै, अगी बंडुको पिकल्प हामी संग थाईन ग्रामिड भेका नेपाली महिला हरुका हकमा अनो गीनती इच्छार अभिलासा हरुक कल्पनामा मत्रे सिमित राखेर दुख्खको जंगार तर्नु आज़को बाद्यता हो असिक्षा, बेरोजगारी, स्वास्त्य सुविदा, पोशन, ज्यान को अभाब, खेती, योग्य, जमीन को अभाब, लगायत अभावै अभाब बीच मा माथी उठनु ग्रामिड भेका नेपाली महिला हरुका लागी चुरोधी बनी रहाय का संग्षण कर्णाली र सुदुर पश्चिम प्रदेश का बिविन्न जिल्लाबाट रोजगारी को खोजिमा भारत का बिविन्न सहर्मा पुगे का नेपाली महिला हरुको संगर्श कारुणिक छा गाउमा कुरी रहेकी श्रिमतिलाई विदेशी एका श्रिमानले पईसा संगल ल्याउने रोग को भाई अज्जय पनी कम छाई न तर उनी हरुका दुख्ख भोगने लाई मात्रे ठुला होने रहेचन राज्य का आखा मा न उनी हरुले बास्नका लागी गर्णु परेको संगर्श परेको छा न उनी हरुको काख मा हुर्की रहेका भविश्य हरुको सिक्ष्या स्वास्चर समाजिक सुरक्षा को चासो छा तिन तहका सरकार हुदा पणि जब नागरिकले सरकार भय को प्रत्याभुति गर्न पाओ देनन त्याहा गाउ गाउ मा सिंगदर्वार संगय सिंगने पुगे पनि उनिहरु को जीवन मा खास अर्था राग देनन नमस्कार मबी निशा मायती घर मा यहारलाई स्वागत्स आजको मायती घर मा रोजगारी को खोजी मा भारत मा संगर्शरत लक्ष्मी खड़का मृत्यू पछी बिचल्ली मा परिको दुई छोरी रश्रिमान को बिशय काच्मन्डो के हिमाल अस्पताल र चिकित्सक को लापर वाहीले ज्यान गुमाये की प्रसम सा गोतम प्रसंग संगे सड़क मा काम गरे र परिवार पाली रहे का महिला हरु को संगर्शको कथा देखावने चो कारिक्र मायती घर को टीम सुदुर पस्चिम को डोटी पुगे का थियों आमी त्यहा को महिला को अवस्था को विशय मा बुजने कोसिस गर्दे थियों डोटी मा रोजगारी को खोजी मा तेसरो मुलुक भंदा भारत मा जाने को संख्या धेरे नहीं छ अधिकांस घर मा ब्रिद्द ब्रिद्द र बालवाली का छाड़े र धेरे जना भारत पसे का चन खेती योग्य जमिन को कमी रोजगारी को अभाव जाला मजदुरी ले परिवार पालना मुस्किल हुने भये पनी यहा मैलाहरू समेद भारत पुगे का चन भारत को ज्याला मजदुरी ले धेरे परिवार को गुजारा चले पनी कती परिवार के जिवन उजाडिये को पनी छ आमरो टीमले लक्ष्मी खड़का को परिवार लाए भेटेू रोजगारी को खजीमा भारत पुगे की उनको मूटु रोक को उपचार के क्रमा मृतियू भाये को थियो तेस्पची घर्मा रहे का दुई छोरी र श्रिमान साहारा बिहीन बने का चन श्रिमातिको मृतियू पची डोटिका हरक बहादुर र उनका दुई छोरी को कस्ट कर भगाई अबकु क्रमा डोटिको पुर्वचोगी गाउपालिका का हरक बादुर खड़का अहीले आफनोर दुई संतान को प्रान लक्षा का लागी सवई संग गुहर मांते शन श्रिमति लक्स्मी खड़का को भारतमा मृतियू भयपशी अहीले हरक बादुर को जीवन उजाडिये को स राद कन 9-10 बार एंग पेसाब करनाय जन्छू उत्ती बयलाईनो उर्दयन गार्चो वगास्ट वगार उँ उठाड़ उन्गर छो उँवाने रजोंचू ज़ियर ओधनाय पानीपरवण एटा बादधा बच्चू राती गाउमा एवटा जुप्रो घर भाय एक संपतिको नाम्मा केही छाई ना स्रीमान स्रीमती दुबई मुटु रोग बोखेरा बाची रहे का थिये दुई छोरी जन्मी एपछी उनिहरको पालन पोशन रसिक्छा दिक्षा का लागे भईपनी जोन्पर्वार का लागे मुगल ऑन ब्वशनो को भीकलपक खड का परिवार मा थिये ना चिराकिंस इन्जनको याउमेठी लागे फिंई रसिये सिइसे है धिया अबैशीाओट्काओ वार्वार्ण कवे झालोटिय ला आचे जीजनक्वार अग्वार्वार्ण है इनले पल्लो जाते हैं अला शुकर को भी मारी मारी जोड जोड मा दुग था तेस मद्धे पनी हरक बादूर सारेरी कृप मा अपांगता संगे अन्ने रोगले चापे को थियो तेसाईले हरक बादूर लाई चुरी रा घर कुरना राखे रा श्रीमती खड काम खोजदाई दुई वर्स अगी भारत पसिन बादूर साच दगाया खोजदाए भारत मेर मेरो अपिलो पसे काम खेसे कर दूर में अज़को काम खेसे कर दूर घर यह अटी सावते बशी सावते यह पले को पले खूम यह पिल्युनी यह कमर अलग इनो जोड जोड मा नो नह नह बहुद उदाए वो गाड़ी कतिया, वो मेरा सास देखागु मेरा बार्द है, कईले इतन गड़ी जांचू, इल्ला लगेरा, कईले पाड़ा उंचू, इल्ला लगेरा, यह गड़ी किराए हैं, मेरे बार्द है दिरा गाते हैं। श्रिमती लोक्स्मिले भारत मा काम गर्न ठालीन। सुरू-सुरूमा लोक्स्मिले काम राम्रे भयेको बताऊ। तडर उनको स्वाथ्ये बिग्रि देगयो। घर मा फोन गरेरा मुटुमा समस्या देखियेको बताव थीन। हर कलाई छोरी हर को राम्र संगा ख्याल गर्नो भन थीन। आफुव उसदी उपचार गरेरा काम गरेरा अलिकती पैसा जम्मा भय पछी फरकीने सुनाव थीन। नेपाल मा जहन रोग बढ़ देजाना थाले पछी उपचार का लागी समेद पैसा नहो दा। खड़का भारत मैं उपचार गराउने रा निको भय पछी काम गरने भन देए भारत लागीन। तर यू पटको भारत प्रवेश लक्ष्मी का लागी सुखत भाईना। हरकर उनका दुई छोरी को जिवनमा बजरपात आयो। आमा को फोन कुरी रहे का दुई छोरी ले एक दिन बिहाने आमा को मृत्य को खबर पाये। सदै छोरी को ख्याल करहे बुडा भन्ने श्रीमती को उपचार के क्रम्मा जियान गयो। हरका सहारा बीन भये, छोरी हरू टुहुरा भये। उनने गोली खाय देना खुंड पातल हुने गोली। वो ज्याधा भये रहे वहाई मरी। इंडिय माई। छोरी हरू को सिख्चा दिख्चारा आफनो बुडेशकाल को सहारा का लागी मुगलान पसे की लक्समी को गहर मा अस्तु मात्रे आयो। वो अलकेती टाउगा को अदिल ले राया। अलकेती मजाठों को महतुबिल ले राया। याँ छिपना रेया। श्रिमती को मृत्यु पशी हरका को घर जास्त चाइना। दिन भरगाउमा दोई छोरी संगा भावतारी रहां चान। छिमेके हरूले दिये खांचन नबए दोई छोरी रहरका भोकाई सुच्चन। आमा कम्रित्यु पछी छोरी हर को भविश्य दिन प्रती दिन अंदकार तर्फ धकेली देशा श्रिमतिको म्रित्यु पछी दुई छोरी राफ न अवस्था ले हरक बाहादूर लाई बिच्छिप्त बनाई रहेको छा अनमा अनेक थरी कुराउँचन छोरी हरको अन्वार हेलचन अनी मायाले रोक्छा उसोता हरक बाहदूर को अवस्थाको बारेमा इस्थानिये नेता कारे करता देखी इस्थानिये तह प्रसासनलाई समेत जानकारी नभयको होईना सबैले सुन्चन बिचरा भन्चन तरह हरक को उपचार रा छोरी हरको सयोक्का लागी कोही अगी बढ़ दैनान आफनो जिन्दगी जसोतासो टारे पनी छोरी हरको वविश्य समझीदा हरक बाहदूर कहा लें छन इनु दिनमा कले पेबिलगा जवतार मा सुथ्थून कले रोल मा सुथ्थून वो इन्दे बिचागे राया था हरक बादूर का आफन तर छेमेकी हरू पनी परिवार को अवस्ता देखेरा निरास्थ्थन नातामा बुहारी पर ने दुर्गा खड़का का अनुसार काकी को मृत्यू पसी हरक बादूर र छोरी हरको अवस्ता दयनिये बने को बताऊशिन अबूर अबस्ता ऑनी लखी टेगर अब शुगर को बिमार लागे अर्खो लागे लखे लागे लख्या बएहर वह लागें समस्ता न likes स्जेव ठाहम रादुन तवार कोनी धर्म हुंचा आम्रपनी दरेखे चिंता बोज ऑर्ष बनाई जो सब्सक्राइब देली आउचन विचारा इसको बुआ पनी आऊचन अब कोईले पहीसा हो दाई ना आमेरले पनी अब बनुन पसल मा जे शते दी राखे आऊचन अब इनको आफंता ले अब दी राखे आऊचन काम मा सब जंती आऊचन तब असाड को बेला हो ते बार धरे सब्सक्राइब देली आफंता ले एक दुए दिन सहयोग गरे पनी सदै सहयोग गर्ना उनिहर कोई अवस्तार आम्रो छाइना इर्वाचन ताका भोट मागदा जे परेपनी हामी छोँ भन्नी हरूलाई पनी हरकको परिवार को उदार का लागी छिमे की हरूले नगुहारे का होई नन तर कसे ले चासो देखाए नन हरक बादूर लाई आफनो उपचार भए के जयाला मजदुरी गरेरे भए पनी छोरी हर लाई पाल न सकने भन्ने आसा जिवीच्छ अता छोरी हरको बीद्यलाय जाने उमेर बीद्यलायको की कुरा बिहान बेल्व की के खाने बन्ने पी ले रावली एको से रोजगारीका लागी भारत पगेकी लख्श्मीको म्रीत्यु पसी कतई बटा न उनको रहात्र कमायो नकुनैँ सहयो रोजगारीको खोजीमा भारतमा जाने आउने नेपालको कुने तथ्यांक न राखेने भई पसी राज्यको नजर्मा हरक की श्रीमती लक्ष्मी को मृत्तु गड़नामा समिच छाईना तर उनको मृत्ति उले उनका दोई छोरी रश्रीमान पल-पल मरी रहे का छन राज्यका नजर्मा कोही निकट रो कोही बिकट हुनों हुदैना काटमंडों मा राष्ट्रपती मंत्री देखी नेता रो उनिहरुको आफंता हरुका लागी उपचार का खर्च का नाम्मा करोडोव निकासा हुदै गर्दा डोर्टी का हरक बहादूर ले उपचार कोता परको कुरा अहिले दुई नावालिक छोरी हरुको मुखमा माड लाउन समित पाई रहे का सोयनन न स्वदेश मा रोजगारी छा न विदेश मा जिवन सुनिस्चित छा तर पनी हरक बहादूर हरु चुनाब मा मात्रे गाउं गाउं पुगने नेता हरुको अनुहार मा भगुआन देख्षन और एक चुनाब मा भोट हालचन तर चुनाब पची हरक बहादूर का समस्या जहां को ते हैं यो रिपोट हरक बहादूर उनको दुई छोरी को जीवन मा केही सहयोग रो सकरादमग परिवर्तन को अपेक्ष्या सई तयार पारिये को हो उनका बारेमा थप बुजना स्क्रीन मा देखाईयेको नमबर मा संपर्क गर्ण सकन होनेचा अरक बहादूर उनको छोरी हरुको प्रसंग पची अब लागो अस्पताल रो चिकित सकको लापर वाहीले ज्यान गुमायेकी 28 महिने प्रसंचा गउतमको बिशय तारफा अस्पताल रो चिकित सकलाई मानिसले मंदिर भगवान मानचन कारण जिवन मा स्वास्थ्य भंदा ठुलो कुरा साइदे अरु होनच तेसेले ता मानिसरु अस्पताल को सयामा छटपटाई रहदा चिकित सक संग जिवन को भीख मागी रहेगा होनचन अध्ययन अनुसंदान रो अनुभवले खार्य को कोही पनी चिकित सक बिरामी को स्वास्थ्य माथी खेलवाड गरने दुस्साहास गर देनन तर कहिले काही चिकित सकले समित सामान्य सोची दिदा वा गम्भीर रुपमा नलिदा सानो रोगले पनी बिरामी को जिआन जोखिम्मा पार छा काठमंडों को नकसाल मा रहे को हिमाल अस्पताल रो यहां डाक्टर जयदेव यादवले रुगाखो की लागे र अस्पताल आये की 28 महिने बालिका को समश्यालाई सामान्य सोच्दा उनको ज्यान गयो अस्पताल रो चिकिस्षक का लागी साइद एक जाना बिरामी को मृतियु भायो तर प्रसम्शा को परिवार बाबु आमा का लागी मुटु को टुकरा अकाल में चूडियो तिसको पिडाले 5 महिना देखी प्रसम्शा की आमा का आखा उभाय का चाईनन्द बाबु न्यायको खुजीमा बवतारी रहे का चन्द मोरंका आसिकार गौरब दर्पन का आखा पाच महिना देखी ओभाय का चाईनन्द बर्खरै तोते बोलना लागे की चोरी गुमाउदाको पिडाले आसिका बिच्छीपता चिन्द मेरे चोरी अठाईस मेना किती लाइ समाने चुरूग आको की चोरा आको तियो हमेरे चेका बवर्न होस्पिटल देर गाई मुमा केई बखाई सनमने ड़क्टर ले तीन-चार दिन पाचा बिच्छीपता चाई गटना गतमाक को हो 28 मैना की चोरी प्रसमसा गोतम लाई रुगा खोकी र जोरो बड़े पशी कमल पोखरी बसने उनिहरूले नजिकाई को हिमाल अस्पताल पुराई अस्पताल मां डाक्टर जय दे वियादाबले प्रसमसा को अवस्ता भुजे तर कुने पनी परिच्छन गराए नन बरू अवस्ता सामानने भईको भन्दै अवसदी दियर घर पठाई घर पुगे पशी प्रसमसा को अवस्ता जन बिग्रिदै गयो अवसदी पने सामानने भली कोकियो अवसदी पने सावदाई ठीकाई सा मां अर ठाप दिन छीवा gentनर ठाप सहे भाईो खाए लगाये पने जोर अर ठेक भाईनना आज लेहाई राख्वाईम और फेरी ठीकने में पसादी फेरी लेहाई जाना पड़नता और फेरी लेहाई गाईम चिकित सकले बाफ लगाएरा घर में रेस्ट करे होंचा भन्दाई भर्ना गरेनन औरको दिन प्रसम साको स्वास बड़े और पेट फुलियो गौतम दमपदिले तुरूनते अस्पताल पुरियाए अस्पताल ले परिवार के आगरहमा पाचो दिन एक्सरे गरे रहे दा फोक्सो को साथी प्रतिसत भागमा पानी जमेको थियो इकदम देशोली लेको रहे खाऊनी माने क disruption ती आण्शार क्वाएम में जल्चायो तेस पषी बलन अस्पताल ले अंतिम अवस्थाँ मा हमीले सक्ड़ेनो कांथी बाल अस्पताल मा लाईजानोष पन्ना थाले कांथी असपताल मा बेड भनी दियको भने पनी और तेनारे चाहिए सेमा और दीनु भाइने आरक आमृ त्याने जान भाइन अपला झाहिए और फ्लाइन जान पूप आरक्षणी को पलाव सेन और आरको अस्पिताल मा था अजैनों अगा। और उ खुषे रही हमेडिना करीयस गृइह सोरोकाν जानों आधानों अवाए से बैसा कार नौतु करतों कृष्रे को साधन आधानों कारने कशा सी रह구나 रहां चुरे-फिर साथ़ा समय कृषार मैं तपया से difficult. निन ननायसा 성ता करना दे 600 गखानों मा जान आते को आते अब नानी दे गितर लादा पो अलिक सांती हुंचा थाई ना तिसे दी बोकेर बाचे किसे एमलेंच मा छट पटाउं दो इगरे की छोरी लाई काख मा चया पेर गौतम दमपती अस्पताल को खोजी मा बहुतारी रहे पची महाराज गन्जस्तित मेटर अस्पताल मा बेड पाए तर बेडम बना मेटर अस्पताल मा पुर्योंदा धेरे डिलो भई सके को थियो अस्पताल मा पुर्याएको दोई घंटा मा प्रसमसा को ज्यान गयो रुगाखो की लागेर अस्पताल पुर्याएकी छोरी लाई अस्पताल ले सामाने परिच्छन समेत नगरी अलजायरा छोरी को ज्याने गए पसी अहिले प्रसमसा का आमा बुगा नियाएको खोजी मा भवतारी रहे का सन कि अहिले छोरी गुमाएं। अर उपशेली गुमाउनून्ना परोश्वने रौ शेयाए कौ नानी को काचकरिया सखेरा आयरा आएवा कईー धायरा फरकेरा आयरा आउने बित्तिके नेपाल मेडिकल कांचेल मा उजूरी ति हैं नेपल मेडिकल पचाइब प्रवरी पशार मा दियें, जिला प्रशाशन कारिलाय मा दियें, थे अबड़ा नेपल मेडिकल एस्छाइशन रहला जानकारी पठाएएं, धमाली मेड़े अवड़ा प्रिश्मेट पने गर आएं योकुर्या सर्वसादन ले सफ़े शपई देश बरी अथावा मेडिकल सम्मंदी जानकारी ना उनी इसता गटना अरुखना जानकारी ना उनी मांचेली जानकारी पाउंद अरुशचेतुन बने रहा प्रिस्मिट करें या मिले 10 कते देखी इमाल अस्पताल 32 दिन सम्मा धर्ना दियेरा एमर्जेंशी शेवा बायक अरुशेवा सबे बंद गर्दा बंद गर्दा आमिले धर्ना दिये छोरीको म्रित्यु पसी अस्पताल रच्चिकित्षकलाई चानवीन गरी कारवाही को माग गर्दे डेड महीना सम्मा अस्पताल परिसर्मा धर्ना बसे तर खुणे पनी सुनुआई भ़य न, अहिले उने हरु अदालत को बाटमा चनव अस्पताल रच्चिकीत्सक्को लापरवाई का संबंद मा अनुसंधान गर्ने निकाये नेपाल मेडिकल काउंसील मा सामेत उने हरुले उजुरी गरे तरह मेडिकल काउंसिल दे समेद उनी हरुलाई जोलाउने मात्रे काम गरेको छा तरह मेडिकल काउंसिल दे कारवायों गाडि बढ़ाया थे तुन जल शम्मा अन्य निकार हो अमीले प्रदान मंत्री को कारेले मा बहतर पेशको जहीं ग्यापनपत्र अरु शहित यो केशको कि अगी मात्रे नेपाल मेडिकल काउंसिल ले प्रतिवेदन मा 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 प्रतिवेदन म प्रणाली गद त्रूटी देखीएको तत्य समेत फेला पारेको छा। तर उपचार मा समलग्न चिकित्षक्र अस्पताल लाई भने नाम मात्रको कारभाही गरेजस्तो गरेर छाडी दियेको छा। काउन्सिल को निने संग परिवार असंतुष्टा छा। त्रूटी प्रमानित हुदा होदे पनी उल्टे अस्पताल ला चिकित्षक्को सम्रच्ण मा काउन्सिल लागेको गुनासो उनियर को छा। काउन्सिल ले त्रूटी देखाई सके पसी अदालत बाट दो सिलाए कारभाही होने आसा उनियर को छा। नेवलमेडिकेल काउन्सिल हो जवाबख ँश्तो हुद दोक्टर लां का सबईल्बाइगार साथयम चा। बोली डॉक्टरेपुग देना अई ना अनि उन देर को काम कीर राशेता वंदा कीना काउन्सिलिंग नाम रहा हाँ राशमने आमिला काउन्सिलीं गरने अतिवाय पसी आमिले गर नी या दरना बंद गरे पचाडी गरे जिल्ला अधालत मा मुददायर गरें मुदा दायर गरे रहा अदालत को प्रक्रिया अल proudा शुट कि अ국िति जंज़तकी ले large सरभा हे अन परिवार नावालिकाको स्वास्थे माथी गंबीर खेलवाड गरने अस्पताल रोचिकित सक्लाई कारवाही नौदा सम्मा संगर्शन नचोड़नी पच्छे माचन। जिकित्सक र अस्पतालने समान्य सचिति दा गोतम परिवार पांच महिना देखी सब्द छन। अस्पताल र छिकित्सक प्रतिको भरुसामों प्रस्न उठाई रहे काचन। न्याय का लागी भावतारी रहे काचन। उनिहरुले केवल मृत प्रसम्साले न्याया पाउन भनेर संगर्षगरी रहे काचन। साथे अहिले उनिहरुको बिशय अदालत मा बिचारा दिन अवस्तामा चा। मेडिकल काउंसिलले अस्पताल रचिकित्सको त्रूटी देखाये पने कारवाही वने गरेको छाईना। अब दोसी, निर्दोसी छुट्याउने काम अदालत को हो। अदालतले पक्केट उंग्याउने सा। तर अब कुनेई पनी अस्पताल चिकित्सको गएड जिमेवारी का कारण अरु प्रसम्सा हरुले जियान नगुमाउन। अरु बाबु आमाको काख नरित्तियोस। प्रसम्सा को न्याया का लागे मायती घर निरंतर फोल्वाप मा रही रहन्चौ। आज़को कारेक्रम मा हमिले सुधर पस्तिम को डोटी जिल्ला को विशयलाई प्रार्थमिक्तामा राखे का सो। तपाई हरुको गाउं टोल मा रबस्तिको विशयलाई पनी क्रमेई संग उठान गर दे जाने सो। स्क्रीन मा देखाईये का नम्मर मा हमिलाई संपर्क गरन न भूलनु हला। केही दिन अगी हामरो टीम डोटी पुगदा, डोटी मा धेरे महिला हरु, दुई छाक टार्न का लागी संगर सरत देखियू। खेती योग्य जमिन को अभाव हुदा बर्षको उपजावूले छो महिना धान देईन। तेस पची छोराचोरे र विरामी श्रिमान को अउसदी उपचार र शिक्ष्या दिक्ष्या को समेद भार बोके र केही दिदी बहिनी हरु गिट्टी कुरदे थिय। डोट्टी को सारदा खड़का, कल्पना खड़का र गोमा देवी खड़काले आफना संगर्षको कथा माईती घरमा यसरी पोखी रहे काचन। उनिहुन सारदा खड़का, सारेरीक रुपमा अपांगता भायको श्रीमान को उपचार र र रेक्तेक का लागी संगर्षको पूर्ण जीवनियापन कर दे आई रहे किछिन। न चरको घाम न जरी बादल। जस्तो सुके अवस्थामा पनी काम गरियेना भने बेलुकी घरमा बिरामी श्रीमान भोके होंचन। आफो पनी भोके सुतन। पर्छा। साने उमेरमा विभागरेकी सारदालाई आफनो श्रीमान को सारेरिक अवस्था कस्तो थियो वन्ने था थियेना। चोरी मान चे एक चुटी विभागरेरा आये पसी श्रीमान जस्तो सुके अवस्थामा भाय पनी जिन्दगी जिवनु पने रहेचा। खड़का जिन्दगी संग गुनासो गर्षिन। खड़का जिन्दगी संग गर्षिन। लोगश जिन्दगी संगें पनी इन र misinformation सारोख टे बिभागरें बिभागरा साथो खड़का जिवन इसे। छोरी मान चे को सुखादूखा सहारा भॉने को मायती पक्षे हुन। आर्थिक अभावके कारण सार्दा खड़का को घर मा अजय अंदकार छा गाउगाउमा सिंग दर्बार आयो भन्नेत उन्ले पनी सुने कीशिन तर जनताले की पाई? सार्दा प्रस्ण गरशिन दिन्भरी काम गरे रथाके की सारदाका ना आफना चोरा चरी चन नता अरुपरिवार का सदस्चे ने धेरे थकाई लागेको दिनता भोके आफना जिन्दगीलाई धिककार दें दाउशिन सार्दा जस्ते कलपना खड़का पनी आफना तीन चोरा चरी को उज्जवल भविस्चे कोर्नको लागी सड़क मा काम गरदे आई किशिन मेरो कोई पिंद साहिना और खड़क मांचे हेद्या मुई आपने भाड़ा भाचेरे चोरा चरी लाहर काया पड़ाया चोरो पड़े लागे लागे अजर पूरुच भीतियले अब चोरा मांत्र से पड़ना लागे अजर अब इस्तोय काम पाया बने अब नेवचे काम गरे पड़ैा अब योगतु मां तर शाद द्या मंचे कोई से न मेरोHa ते आम मيला ध्यरेश्य D नौकार्जा अब पाला अनि डोटी मैं गो मा देवी खड़का अठार अब वरसा देखिई आमा बुवा दुबई को भुमिकान निर्भाह करते आये किसिन। दुबई को भुमिकान निर्भाह करते आये किसिन। रोक्केई कारण भारत में जान्गुमाईन। तेस्ते गोमा, कल्पना र सारदा खड़का डोटीमा परिवार को गुजारा चलाउन संगर्श रच्छन। उनिहरू कसेले पनी सरकार भायको प्रत्या भुती गर्न पाये का सहिनन। उनिहरू को संगर्श केबल दोई छाक टार्न, आंग छोपन र एक सरो कपडा र बिरामी पर्दा समय में सिटामल खाना का लागी मात्र हो। गास, बास्र, कपास, भाहिकपनी, सिख्षा, स्वास्त्य, लगायत का आधार, भुत, अधिकार राज्यले सुनिश्चित गर्नु पर्ने हो। तर राज्य उत्तरदाई नबंदा जनतालाई भोट बैंका रुपमा मत्रे सोजदा, डोटी का महिला अरुको जीवन कस्ट्रकर बनी रहेको कुरा सत्य हो। कारिक्रम माहिति घर, तपाई हरुके पीर, मरका, दुख सुख सुनाओने साजा थलो हू। तपाई पनी आफनों दुख सुख साटना चाहानों हुन्छा बने, स्क्रिन मा दिएको नमबर तथा नारी टेलेविजन का समाजिक संजाल मार्पत हामीले संपर्ग गर्नों सक्नों हुने जा। माहिती घर टीम तपाई हरुको समस्या समाधान का लागी सहकार्य गर्नों तत पर्षा। आजको कारिक्रम बाटा, हामरो संपूर्ण टीम सहित मा पनी बिदाली न चाहांचु। नमस्ते। आजको का एंप।